Hello friends, welcome back to my YouTube channel AR EDUCATIONAL HUB. जैसा कि आप सभी को पता है, पॉपुलेशन के मामले में सबसे ज़्यादा यानी सबसे पहला स्थान चाइना का आता है। भारत से भी ज़्यादा पॉपुलेशन चाइना में है, जिसके तहत चाइना ने यानी चीन गवर्नमेंट ने कई सारी पॉलिसी भी अपनाई, जिसके तहत पॉलिसी फर्स्ट पॉलिसी उनका वन चाइल्ड पॉलिसी था, यानी वन चाइल्ड पॉलिसी में हर एक कपल एक ही बच्चा पैदा कर सकता है। उसके बाद यह पॉलिसी अपनाने के बाद चीनी गवर्नमेंट ने जनसंख्या दर में इतनी ज़्यादा गिरावट देखी, जिसके तहत उन्होंने साल 2016 में सेकेंड चाइल्ड पॉलिसी की नीति अपनाई, जिसके तहत हर एक कपल दो बच्चा पैदा कर सकता है। लेकिन साल 2016 में यह नीति अपनाने के बाद भी जनसंख्या दर और भी कम होते गया, इसलिए चीनी सरकार ने जनसंख्या दर को दो परसेंट बढ़ाने के लिए यानी दो परसेंट तक लाने के लिए चीनी गवर्नमेंट ने फिर से एक नया पॉलिसी अपनाया है, जो है third child policy. Third child policy में हर एक कपल तीन बच्चा पैदा कर सकता है। लेकिन आपको बता दूँ, रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन में थर्ड चाइल्ड पॉलिसी के कारण कई सारे लोगों को इससे आपत्ति है। और आज के इस वीडियो में हम लोग यही बात करने वाले, यही डिस्कस करने वाले हैं, आखिर चीन में थर्ड चाइल्ड पॉलिसी से लोगों को क्यों दिक्कतें हो रही है, इसके पीछे क्या रीज़न है और इसका पूरा हिस्ट्री जानने का कोशिश करेंगे। और सेकंड थिंग, अगर आप हमारे इस चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं थर्ड चाइल्ड पॉलिसी के बारे में। आखिर ये थर्ड चाइल्ड पॉलिसी क्या है और यह थर्ड चाइल्ड पॉलिसी आखिर लोगों को वो क्यों उतना पसंद नहीं है। चीन में बढ़ते ट्यूशन फ़ी के वजह से वहाँ के कपल बच्चा पैदा नहीं करना चाहते हैं। दूसरी तरफ चीनी सरकार अपने लोगों को बच्चा पैदा करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहती है और इसलिए सरकार ने थर्ड चाइल्ड पॉलिसी भी लागू कर दी है। लेकिन वहाँ के लोगों की समस्या को भी चीनी सरकार ने ट्यूशन इंडस्ट्री जैसे प्राइवेट चीज़ को नियंत्रण करेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक चीनी सरकार ने वर्ष 2025 तक जन्म से जुड़े सभी प्रतिबंध समाप्त करने की तैयारी करेगी। वन चाइल्ड पॉलिसी और थर्ड चाइल्ड पॉलिसी जैसी कोई नीति नहीं रहेगी, यानी चीनी गवर्नमेंट 2025 तक वन चाइल्ड पॉलिसी और थर्ड चाइल्ड पॉलिसी को हटा देगी और यहाँ तक सरकार बच्चा पैदा करने का निर्णय उनके हित में रखेगा। तो आखिर सवाल यह है कि आखिर चीन सरकार ऐसा क्यों कर रहा है।
तो इसके पीछे कई सारे रीज़न हैं। तो पहला रीज़न है चीन में जनसंख्या नियंत्रण। चीन में जनसंख्या को नियंत्रण रखने के लिए कई सारी पॉलिसी अपनाई गई। तो सबसे पहले पॉलिसी 1979 में वन child policy लागू की गई, जिसके तहत राष्ट्रीय जन्म दर यानी राष्ट्रीय जन्म दर की जो परसेंटेज थी वो 5.9 परसेंट है, जिसके तहत 5.9 परसेंट के आते आते 1990 में राष्ट्रीय जन्म दर 1.7 परसेंट हो गई, जिसके वजह से 2016 में सेकेंड child policy 1.3 percent हो गई, जिसकी वजह से चीनी गवर्नमेंट को काफ़ी ही जनसंख्या दर के लिए काफ़ी ज़्यादा टेंशन होने लगी, क्योंकि जब से वन child policy से लेकर सेकेंड child policy अपनाई गई, जिसके तहत जनसंख्या दर इतनी ज़्यादा कम हो गई, यानी वन परसेंट से भी कम हो गई, जिसके तहत जनसंख्या पॉलिसी को बढ़ाने के लिए, जनसंख्या वृद्धि दर को बढ़ाने के लिए चीनी गवर्नमेंट ने नया पॉलिसी अपनाई, जो है थर्ड child policy. इस पॉलिसी के ज़रिए चीनी गवर्नमेंट को राष्ट्रीय जन्म दर टू परसेंट तक लाना है। यानी वर्ष 2015 आते आते चीनी सरकार ने वन child policy से बढ़ाकर सेकेंड child policy कर दी, लेकिन यह पॉलिसी भी फेल हो गई, क्योंकि वहाँ के लोगों में बच्चा पैदा करने की जो रुचि थी वो ख़त्म हो गई। उसके पीछे भी कई सारे रीज़न हैं, जो है महंगाई, शिक्षा की दर में, जिसकी वजह से बच्चा पैदा नहीं करना चाहते हैं। चीन में कई ऐसे कपल हैं जो शादी के बाद भी बच्चा पैदा नहीं करना चाहते हैं और कई ऐसे कपल भी होते हैं जो शादी नहीं करते हैं। तो इसके पीछे भी कई सारे रीज़न हैं कि आखिर थर्ड child policy को चीन के लोगों ने स्वीकार क्यों नहीं कर रहे हैं। तो इसके पीछे भी कई सारा रीज़न है। परिवार की आर्थिक स्थिति, अगर परिवार की आर्थिक स्थिति सही नहीं रहेगी तो बच्चों की जो शिक्षा है वो सही से नहीं हो पाएगी। दूसरा है, दूसरा रीज़न है स्वास्थ्य सुविधाएँ। अगर स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं होंगी तो बच्चों की स्वास्थ्य पे एक बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा। तीसरा रीज़न है बच्चों की शिक्षा। बच्चों की शिक्षा सही से नहीं हो पाएगी। अगर परिवार की आर्थिक स्थिति सही नहीं रहेगी तो बच्चों की स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं होगी सही से, और जिसकी वजह से बच्चों की शिक्षा भी नहीं हो पाएगी। क्योंकि हर एक इंसान अगर वो कमाता है तो उसका सेवेंटी परसेंट यानी सेवेंटी परसेंट सैलरी उसका उसके बच्चों की शिक्षा में चली जाती है। आप एग्ज़ाम्पल के तौर पर हमारे भारत में ही देखिए, हमारे इंडिया कंट्री में कई सारे ऐसे मिडिल क्लास फैमिलीज़ होते हैं। स्पेशली आप मिडिल क्लास फैमिली के लोग को भी आप देख सकते हैं। मिडिल क्लास फैमिली अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए एक पाई पाई यानी एक एक रुपया जमा करती है, ताकि वे उनके जो बच्चे हैं वो अच्छे एजुकेशन लें, जिसकी वजह से ये उनको कई सारी चीज़ों की सेक्रीफाइस करनी पड़ती है।
तो ज़्यादा से ज़्यादा अभी जिस टाइम, अभी के टाइम में शिक्षा दर यानी शिक्षा उद्योग आप बोल सकते हैं। शिक्षा उद्योग इसलिए स्कूल और प्राइवेट ट्यूशन की जो फ़ीस है वो इतनी ज़्यादा बढ़ रही है, जिसके तहत कई सारे स्टूडेंट्स होते हैं, कई सारे बच्चे होते हैं जो सही से शिक्षा नहीं ले पाते हैं। और अभी के टाइम भारत में जो गवर्नमेंट स्कूल है वो कई सारे ऐसे गवर्नमेंट स्कूल है जो बंद होने के कगार में है, जिसकी वजह से कई सारे बच्चों को शिक्षा नहीं मिल पाती, स्कूल वे नहीं जा पाते हैं। और अगर गवर्नमेंट स्कूल है भी तो भी वहाँ पे अच्छे टीचर्स नहीं हैं, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स को, बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं मिल पाती है, जिसके वजह से पेरेंट्स यानी उनके माता पिता उनको प्राइवेट स्कूल में भेजते हैं, जहाँ पे वो जिस तरह से फ़ी है वहाँ का वो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, जिसके वजह से अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से शिक्षा के, शिक्षा का जो दर है वो और ज़्यादा गिरावट हो रहा है इंडिया में। तो इसी तरह चाइना में भी शिक्षा उद्योग हो रहे हैं, वहाँ पे जो प्राइवेट ट्यूशन होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं, जो कि कई सारे लोग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन में बच्चों की महंगी परवरिश काफ़ी ज़्यादा होती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया गया है वर्ष 2005 में 60 लाख पर चाइल्ड यानी एक बच्चा का शिक्षा 60 लाख के करीब आता है और वर्ष 2020 में दो करोड़ पैंतीस लाख, दो करोड़ पैंतीस लाख, जिसके वजह से बच्चों की जो शिक्षा है वो सही से नहीं हो पाती है, क्योंकि इतने सारे पैसों में यानी एक बच्चा में वर्ष 2005 में 60 लाख और वर्ष 2020 में दो करोड़ पैंतीस लाख आंकड़ा निकाला गया है। यानी जिस तरह से हम लोग डिजिटल की दुनिया में कदम रखते जा रहे हैं, उसके तहत महंगाई भी और ज़्यादा बढ़ते जा रही है। तो यही सब रीज़न की वजह से चीन के लोग बच्चा ही पैदा नहीं करना चाहते हैं। तो ये सबको देखते हुए इसके लिए सरकार ने ट्यूशन प्राइवेट पर नियंत्रण करने की कोशिश करेगी, यानी हर एक प्राइवेट ट्यूशन का एक आंकड़ा निकाला जाएगा। आपको बता दें, चीन की ट्यूशन इंडस्ट्री 9.36 लाख करोड़ के ऊपर जाती है। चीन में यह माना जाता है अगर बच्चा ट्यूशन नहीं करता है तो वह कमज़ोर होगा और आगे उसका कोई फ्यूचर नहीं हो सकता है, इसलिए प्राइवेट ट्यूशन देना ज़रूरी होता है। आपको बता दें, चीन में 75% बच्चे स्कूल के बाद प्राइवेट ट्यूशन लेते हैं। आपको बता दें कि यह समस्या केवल चीन में ही नहीं बल्कि भारत और अन्य देशों में भी है। शिक्षा को एक उद्योग बना दिया गया है, जिसकी वजह से कई ऐसे बच्चे होते हैं जिन्हें शिक्षा नहीं मिल पाती है।
रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर आपको पता है तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ट्यूशन प्रेफर किया जाता है, यानी बचपन से ही उनके माइंड में यह सेटअप किया जाता है कि अगर आप स्कूल जाते हैं और उसके बावजूद अगर आप अलग से प्राइवेट ट्यूशन नहीं लेते हो तो इट मीन्स आपका जो स्टडी है वो आप सही से नहीं कर पा रहे, आपका जो एजुकेशन है वो आपका सही नहीं है। इसलिए बच्चों को बचपन से ही प्राइवेट ट्यूशन उनके माइंड में सेटअप किया जाता है, बचपन से ही उनको प्राइवेट ट्यूशन दिलाया जाता है। हम लोगों के इंडिया कंट्री में तो तीन से चार साल के बच्चे को भी प्राइवेट ट्यूशन प्रेफर किया जाता है, यानी बच्चे के मन में बचपन से ही प्राइवेट ट्यूशन बैठा दिया जाता है, जिसकी वजह से बच्चा ट्यूशन पे भी डिपेंड रह जाता है और जिसकी वजह से जो प्राइवेट ट्यूशन का फ़ी है वो और भी बढ़ते जा रहा है और इतना ज़्यादा बढ़ रहा है जिसकी वजह से कई सारे लोग प्राइवेट ट्यूशन भी अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक में तो भारत में यह भी बोला गया है कि चार में से एक बच्चा स्कूल से ज़्यादा ट्यूशन पर निर्भर रहता है। या फ्रेंड्स, यहाँ तो बहुत ही सच बात है कि भारत में सबसे ज़्यादा प्राइवेट ट्यूशन ही प्रेफर होता है। अगर बच्चा स्कूल नहीं जाता है तो उसको एक प्राइवेट ट्यूशन दिया जाता है, कोई बात नहीं, सिलेबस इसका मेंटेन हो जाएगा। अगर वो स्कूल नहीं जाता है तो प्राइवेट ट्यूशन हर एक बच्चा का, तो इट मीन्स प्राइवेट ट्यूशन का जो फ़ी है वो स्कूल के कंपेयर में इक्वल आ जाता है। और भारत में लगभग सात करोड़ बच्चे प्राइवेट ट्यूशन लेते हैं। पाँच वर्षों में थर्टी फाइव परसेंट की बढ़ोतरी हुई है प्राइवेट ट्यूशन की। तो जिस तरह से चीन के लोगों को शिक्षा दर और जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है, उसको देखते हुए चीन लोगों ने ये थर्ड child policy से वो नाखुश हैं, क्योंकि आप सभी को भी पता है कि हमारे इंडिया में भी काफ़ी ज़्यादा शिक्षा दर यानी उद्योग बन चुका है, जिसकी वजह से कई सारे बच्चों को सही शिक्षा नहीं मिल पाती है। तो यही सब रीज़न के वजह से चाइना के लोगों को थर्ड child policy से नाखुश हैं, क्योंकि ये जायज़ भी है, क्योंकि जिस तरह से शिक्षा दर और जिस तरह से ये महंगाई बढ़ती जा रही है, यानी आप ये कह सकते हैं जैसे जैसे डिजिटल दुनिया में हम लोग कदम रख रहे हैं वैसे वैसे महंगाई जो है और बढ़ते जा रही है। और आपको मैं बता दूं, शिक्षा दर में इतनी ज़्यादा फ़ी बढ़ गई है, चाहे वो आप प्राइवेट सेक्टर में देख सकते हैं या फिर गवर्नमेंट। गवर्नमेंट तो ना के बराबर है, क्योंकि जितने में गवर्नमेंट स्कूल हैं वो धीरे धीरे बंद हो रहे हैं, यानी बहुत ही कम ऐसे बच्चे हैं और बहुत ही कम ऐसे गवर्नमेंट स्कूल अभी बचे हुए हैं जो अभी ओपन है। तो होप सो आपको ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। आई होप आपको इस वीडियो से काफ़ी सारा जानकारी मिल गया होगा कि थर्ड child policy आखिर है क्या और थर्ड child policy से आखिर चाइना के लोगों को दिक्कत क्यों हो रही है।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे इस चैनल पे बने रहिए। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट इंटरनेशनल नेशनल से आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा।